मौउ के कलेक्टरेट परिसर में उस वक्त थड़कम मच गया जब प्रभारी मंत्री के कारेक्रम में लगे टेंट में सौर्ट सर्किट से आग लग गई जिस से कारेक्रम में बैठे लोगों में अफ्रा तफ्री मच गई लगभग 15 मिनट तक आग जलती रही और जिला अधिकारी खड़े होकर तमासा देखते रहे वहीं आनन फानन में एस पी अविसे की यारों ने फायर विभाग को मौके पर बुलाया जिसके बाद आग पर काबू पाया जा सका बता दे कि प्रभारी मंत्री नंद गोपाल नंदी का जिले में किसान रिल माफी का कारेकरम था किसानों को रिल माफी का प्रमाल पत्र देने के बाद मंत्री जैसे ही बाहर निकले तो अचानक टेंट में आग लग गई और टेंट के नीचे बैठे किसानों में भगदर मच गई पूरे मामले में जिला प्रसाशन की बड़ी लापरवाहिस सामने आई है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने सिंथेटिक कपले पर बैन लगाया हुआ है बापजूद इसके प्रभारी मंत्री के कारेक्रम में सिंथेटिक कपले के टेंट को लगाया गया था नियूज आई के लिए मौसे जाहिद इमाम की रिपोर्ट हुआ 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 है